Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ और साथ ही साथ आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे एकदम। प्यारे बच्चों, मैं लेकर आई हूँ आपकी पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो का पार्ट सात है और प्रीवियस Video आपने देख लिया होगा जिसमें हमने लेखक परिचय और पाठ का सार किया था। जगदीश चंद्र माथुर जी ने ये रचना की है, नाम है ओ सदानीरा। गंडक नदी, नदी या फिर प्रकृति के संबंध को बहुत सुंदर तरीके से उन्होंने बताया है और साथ ही साथ गंडक नदी को कई नाम भी उन्होंने दिए हैं, ओ नारायणी, ओ सदानीरा, ठीक है। इस तरह से हम इस Video में करने वाले हैं bihar board solutions. और bihar board solutions अर्थात जो पाठ्य पुस्तक के पीछे प्रश्न दिए हैं उनकी जानकारी, उनके उत्तरों के बारे में मैं बहुत अच्छे से आपको बताने वाली हूँ। साथ ही साथ कुछ छोटे-छोटे प्रश्नों को भी शामिल किया है ताकि आप उन छोटे-छोटे प्रश्नों के माध्यम से एक-एक नंबर प्राप्त कर सको और जो एक-एक नंबर है ना वही परीक्षाओं में बहुत अधिक महत्व का होता है। आपने ये भी सुना होगा बेटा कि अरे एक रुपया एक लाख थोड़ी होता है या एक रुपया एक लाख की तरह कीमत थोड़ी रखता है। लेकिन हम ये क्यों भूल जाते हैं कि एक लाख से यदि एक रुपया भी कम कर दिया जाए तो वो एक लाख नहीं रह जाता। इसलिए एक एक वस्तु की या एक एक कहते हैं बूंद बूंद से घड़ा भरता है। ये सारी बातें हैं जो इस पाठ में हमने जानी है और इन बातों को हमें अपने दैनिक जीवन में भी प्रयोग में लाना चाहिए कि हमें कभी भी किसी को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए कि अरे ये क्या करेंगे। कबीरदास जी का दोहा याद होगा आपको, निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छबाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुहाए। और या फिर आपने ये सुना होगा, तिनका कबहू ना निंदिए जो पायन तर होए, कबहू उड़ी आंखन परे पीर घनेरी होए। छोटे से छोटे तिनके को भी हम ऐसा नहीं कर सकते ये तिनका किस काम का, कभी वही तिनका हमारी आंख में चला गया ना तो नासूर बन जाता है। चलिए चलते हैं bihar board solutions की तरफ और सबसे पहले बिल्कुल जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है जिनका जवाब एक शब्द में दिया जा सकता है, इस तरह के प्रश्न मैं लेकर आई हूं आपके लिए। पहला है, जगदीश चंद्र माथुर मूलतः क्या है, अर्थात जगदीश चंद्र माथुर जी की पहचान मूलतः किससे है हिंदी साहित्य में। कोर्स एनसीईआरटी कोर्स में कक्षा नवी में एक पाठ है रीढ़ की हड्डी, जो बहुत ही सुंदर सा एक नाटक है जिसमें आ, बताया है कि किस तरह से पहले लड़कियों को शिक्षा दीक्षा प्रदान नहीं की जाती थी और रीढ़ की हड्डी पाठ का नाम था। रीढ़ की हड्डी का मतलब है अपना चरित्र, अपना अस्तित्व। यदि हमारा चरित्र आचरण सही होगा तो हम समाज के लिए रीढ़ की हड्डी की भांति काम करते हैं। और रीढ़ की हड्डी मतलब जो हमारे अपने शरीर को संभाले रखती है और हमें सीधा या स्ट्रेट खड़ा रखती है या चलने योग्य बनाती है। उसी तरह से हमारा आचरण, हमारा चरित्र, हमारा व्यवहार ही समाज में हमें सम्मानीय बनाता है। और हम जब अब सचरित्र जीवन निभाते हैं ना, तो किसी के सामने ना तो हमें डरने की आवश्यकता होती है, ना किसी के सामने हमें दब्बूपन की आवश्यकता होती है। हम बिल्कुल सिर उठाकर चलते हैं, चाहे सामने कोई भी हो। हाँ, विनम्रता का भाव अलग है, विनम्रता और दब्बूपन दोनों अलग-अलग हैं। तो जगदीश चंद्र माथुर जी एक बहुत ही प्रसिद्ध नाटककार के रूप में ही जाने जाते हैं। नाटक का जो या नाटक की जो शैली है उसमें जगदीश चंद्र माथुर जी का नाम अग्रणीय है। अगला है ओ सदानीरा के लेखक कौन हैं? तो जगदीश चंद्र माथुर ही हैं जिन्होंने ओ सदानीरा लिखा है। ओ सदानीरा किस नदी को निमित्त बनाकर लिखा गया है? कौन सी नदी है इसमें मुख्य रूप से जिसमें ओ सदानीरा की रचना की गई है? तो गंडक नदी को केंद्र बिंदु बनाकर ही ओ सदानीरा की रचना की गई है। ओ सदानीरा निबंध बिहार के किस क्षेत्र की संस्कृति पर लिखी गई है? बिहार के कौन से क्षेत्र की तरफ लिखी गई है ये? चंपारण। एक एक नंबर के प्रश्न है, एक एक शब्द के उत्तर हैं इनके। चंपारण क्षेत्र में बाढ़ का मुख्य कारण क्या है? लेखक ने क्या बताया है मुख्य कारण? वनों का कटना या जंगलों का कटना। यदि जंगल कट जाएंगे तो मजबूती के साथ मिट्टी को बांधे नहीं रखते हैं और फिर बाढ़ आने लगती है और फिर जन धन की हानि होती है। पुंडलीक जी कौन थे? शिक्षक थे। जगदीश चंद्र जी का जन्म कब हुआ था? 16 जुलाई सन 1917। अब ओ सदानीरा ओ चक्र इसे तू ठुकरा ना पाएगी, यह वाक्य किसे संबोधित करके लिखा गया है? तो जहां ओ सदानीरा या ओ नारायणी इस तरह का नाम आएगा, इस तरह का संबोधन आएगा, तो वो गंडक नदी के लिए ही लिखा गया है। अब हम चलते हैं अपनी पाठ्य पुस्तक के प्रश्न जो कि आपके पाठ्य पुस्तक के पाठ के अंत में दिए गए हैं, उनकी चर्चा करेंगे हम। क्या है प्रश्न? चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता के बढ़ने के क्या कारण हैं? चंपारण क्षेत्र में बाढ़ का भयावह रूप क्यों देखने को मिला? आखिर ऐसे कौन से कारण थे जिनके कारण बाढ़ आ गई? चंपारण क्षेत्र में बाढ़ का प्रमुख कारण जंगलों का कटना है।
जंगल के वृक्ष जल राशि को अपनी जड़ों में थामे रहते हैं, नदियों को उन्मुक्त नवयौवना बनने से रोकते हैं। क्या है? जंगल के वृक्ष जल राशि को अपनी जड़ों में थामे रहते हैं और नदियों को उन्मुक्त नव यौवना बनने से रोकते हैं कि कहीं भी जाओ, कहीं भी बहो, जैसे बाढ़ आ जाए, ठीक है। उत्ताल वृक्ष नदी की धाराओं की गति को भी संतुलित करने का काम करते हैं। जो वृक्ष होते हैं, जो घने वन होते हैं, वो जो गति रहती है ना धाराओं की, स्पीड समझते हो ना आप, उसको संतुलित करने का काम भी करते हैं। यदि जल राशि नदी की सीमाओं से ज्यादा हो जाती है, मतलब बाढ़ कब आती है, जितनी नदी की सीमा है उससे अधिक यदि पानी आया तो बाढ़ आ जाती है। तो यहां पर लिखा है यदि जल राशि नदी की सीमाओं से ज्यादा हो जाती है तब बाढ़ आती है, लेकिन जब बीच में उनकी शक्तियों को ललकारने वाले गगनचुंबी वन ना हों तब नदियां प्रचंड काली का रूप धारण कर लेती हैं, वृक्ष उस प्रचंडिका को रोकने वाले हैं। तो यहाँ पर वृक्ष मिट्टी का कसाव, जलों के जो स्पीड को या गति को भी संतुलित रखते हैं। यदि वहां से वनों को काट दिया जाएगा तो बाढ़ का आना तो तय है। इसलिए चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता बढ़ी क्योंकि वनों को काटा गया। आज चंपारण में वृक्ष को काटकर कृषि युक्त समस्त भूमि बना दी गई है। वनों को बिल्कुल सपाट कर दिया गया है, जंगलों को काट दिया है। क्यों? खेती किसानी, ठीक है, अभी खेती किसानी है, फिर उन खेतों को भी नष्ट करके वहां पर बड़े बड़े इमारतों का निर्माण हो जाएगा, फैक्ट्रीज का निर्माण हो जाएगा और वहां पर होटल्स का निर्माण हो जाएगा, और फिर और सिकुड़ती हुई जो प्रकृति है वो अपने आप में सिमट सी जाएगी। प्रकृति ने क्या सोचा है कि भाई चलो मनुष्य आ रहा है, अपने पांव पसार रहा है, तो पहले वो भी अच्छे से फैली हुई थी, लेकिन उसने सोचा चलो मैं थोड़ा अपना जो सीमा है उसको थोड़ा सा संकुचित कर लूं। मनुष्य और आता गया। उसने सोची कि अब चलो मैं लेटी हुई हूं प्रकृति ना, मैं बैठ जाती हूँ और मनुष्य को जगह दे दूं। मनुष्य और आता गया, और आता गया, और कब्जा करता गया। उसने सोचा कि चलो अब मैं उकड़ू बैठ जाऊं, फिर भी आता गया। उसने सोचा चलो अब खड़ी हो जाती हूँ, खड़े में तो बहुत कम जगह चाहिए मुझे, बेचारा मनुष्य है वो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर ले। लेकिन मनुष्य की जो लालसा थी वो फिर भी पूरी नहीं हुई। तब जाकर प्रकृति जब प्रचंड रूप धारण करती है तो कहीं बाढ़ें आती हैं, वनों का कटने से बाढ़ें आ गई, कहीं बाढ़ आ गया, कहीं सूखा, तो कहीं आंधी, तो कहीं तूफान, और फिर मनुष्य में त्राही त्राही मच जाती है, क्या करें क्या ना करें। फिर उसके उस प्रचंड रूप को रोकने का साहस तो किसी में भी नहीं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप आने वाले भविष्य हो, आने वाले समाज और देश की जो ज़िम्मेदारी है वो आपके मज़बूत कंधों पर आने वाली है। तो अपने जीवन को बहुत अच्छे से आपको निभाना है अपने कर्तव्यों को। चंपारण को वृक्ष को काटकर कृषि युक्त समस्त भूमि बना दी गई। अब उन्मुक्त नव यौवना को रोकने वाला कोई नहीं रहा। नदियों का जो बहुत भारी गति के साथ जो जल प्रवाहित हो रहा है उसको रोकने का कोई साहस नहीं कर सका। अब ठीक है, इसलिए अपनी ताकत का एहसास कराती है। लगता है मानो मानव के कर्मों पर अट्टहास करने के लिए, उसे दंड देने के लिए नदी में भयानक बाढ़ आती है। प्रश्न है दसवां, इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया का क्या आशय है? कीमियाई प्रक्रिया पारे को सोने में बदलने की एक प्रक्रिया है। भाई ध्यान से सुनो तो जरा, कीमियाई प्रक्रिया पारे को सोने में बदलने की प्रक्रिया है, जिसमें पारे को कुछ विलेपनों के साथ उच्च तापक्रम पर गर्म किया जाता है। मतलब जो पारा रहता है, मरकरी कहते हैं ना पारे को, उसको कुछ हाई टेम्परेचर के साथ हीट दी गई उसको। लेखक ने पाठ के संदर्भ में कीमियाई प्रक्रिया का आशय देते हुए कहा है कि जिस प्रकार पारा दूसरे प्रकार का पदार्थ है और उसे दूसरे कुछ पदार्थों के संगम से बिल्कुल भिन्न पदार्थ उत्पन्न हो जाता है, पारे को सोने में बदला जा सकता है, उसी तरह सुदूर दक्षिण की संस्कृति और रक्त इस प्रदेश की निधि बनकर एक अन्य संस्कृति का निर्माण कर गए। ठीक है, धांगड़ शब्द का क्या आशय है? धांगड़, धाकड़ अलग होता है भाई, धाकड़, धाकड़ तो मतलब एकदम निडर साहसी, ठीक है, इसका अर्थ होता है साहसी, निडर, ठीक, आत्मनिर्भर भी हो सकता है। सबसे अच्छा तो निडर और साहसी ही है। लेकिन यहां क्या लिखा है? यहां लिखा है धांगड़, लिखा है धांगड़, ठीक है। तो धांगड़ क्या होते हैं? भाड़े के मजदूर। जो भाड़े के मजदूर समझते हो, जो किराए पर मजदूर मिलते हैं उनको धांगड़ कहा जाता है, मजदूर। धांगड़ शब्द का अर्थ ओराव भाषा में है भाड़े का मजदूर। किस तरह की जाति है? धांगड़ एक आदिवासी जाति है। भाई धाकड़ मत समझ लेना, धाकड़ अलग है, धांगड़ अलग है, जिसे 18वीं शताब्दी के अंत में नील की खेती के सिलसिले में दक्षिण बिहार के छोटा नागपुर पठार के चंपारण के इलाके में लाया गया था। क्या है? धांगड़ शब्द उरांव भाषा का है, जिसका अर्थ होता है भाड़े का मजदूर।
धांगड़ एक आदिवासी जाति है। कब आई, कहाँ आई? तो 18वीं शताब्दी के अंत में नील की खेती के सिलसिले में दक्षिण बिहार के छोटापुर, छोटा नागपुर पठार के चंपारण के इस इलाके में लाया गया था। धांगड़ जाति आदिवासी जातियां जैसे ओराव, मुंडा, बिरसा मुंडा आपने सुना होगा, लोहार इत्यादि के वंशज हैं। धांगड़ किसके वंशज हैं? ओराव है, मुंडा है, लोहार है, इन सभी के ये वंशज हैं। लेकिन ये अपने आप को आदिवासी नहीं मानते हैं। धांगड़ मिश्रित ओराव भाषा में बात करते हैं और दूसरों के साथ भोजपुरिया या मधेसी भाषा में भी बात करते हैं। धांगड़ों का सामाजिक जीवन बेहद उल्लासपूर्ण है। स्त्री पुरुष ढलती शाम के मंद प्रकाश में अत्यंत मनोहारी सामूहिक नृत्य भी करते हैं। तो ये अपनी कला के लिए और नृत्य के लिए भी जाने जाते हैं। अगला है, थारुओं की कला का परिचय पाठ के आधार पर दीजिए। थारुओं की कला मूलतः उनके दैनिक जीवन का अंग है। जिस पात्र में धान रखा जाता है वह सीक का बनाया जाता है। उसमें कई तरह के रंग और डिजाइन का प्रयोग होता है। सीक की रंग बिरंगी टोकरी के किनारे सीप की झालर लगाई जाती है। झोपड़ियों में प्रकाश के लिए जो दीपक जलाए जाते हैं उनकी आकृति भी कलापूर्ण है। शिकारी और किसान के काम के लिए जो पदार्थ मूंज से बनाए जाते हैं उनमें भी सौंदर्य और उपयोगिता का अद्भुत मिश्रण दिखाई पड़ता है। लेकिन सबसे मनोहर था नववधू का एक अनोखा अलंकरण जो मात्र आभूषण ही नहीं था। थारुओं की कला, जो थारू है, थारू भी जाती ही है भाई, उनकी कला क्या क्या करते हैं वो सीख से बहुत सुंदर सुंदर से हस्तकला में निपुण होते हैं, बहुत सुंदर सुंदर से क्या क्या बना लेते हैं। देखो आप, डिजाइनदार बना लेते हैं, झालर बना लेते हैं, मूंज से कुछ ना कुछ बना लेते हैं। नववधू का एक अनोखा अलंकरण जो मात्र आभूषण ही नहीं था, तो बहुत सुंदर तरीके से ये आभूषण भी बनाते हैं। नववधू जब पहली बार अपने पति के लिए खेत में खाना लेकर जाती तो अपने मस्तक पर एक सुंदर पीढ़ा रखती जिससे तीन लटें वेणियों की भांति लटकती रहती। अच्छा, हर लट में धवल सीपों और एक बीज विशेष के सफेद दाने पिरोए जाते थे। पीढ़े के ऊपर सींक की कलापूर्ण टोकरी में भोजन रखा होता था। टोकरी को दोनों हाथों से संभाले जब लाज भरी वधू धीरे धीरे खेत की ओर बढ़ती तो सीप की वेणियां रजत कंकड़ों की भांति झंकृत हो उठती। ये सब उनकी कला का ही वर्णन किया गया है।
अंग्रेज नीलहे किसानों पर क्या अत्याचार करते थे? तो अंग्रेज नीलहे किसानों पर बहुत से अत्याचार करते थे। किसानों से जबरदस्ती नील की खेती करवाते थे। उन्हें कुल भूमि के एक निश्चित भाग पर नील की खेती करने के लिए बाध्य किया जाता था कि तुम्हें बस बस यहीं तक खेती करना है बस। और साथ ही साथ आ, बाद में इससे मुक्त करने के लिए मोटी रकमें भी ली गईं। इन गोरे ठेकेदारों ने बहुत कम अदायगी में हजारों एकड़ जमीन पर कब्जा कर लिया। इसके अतिरिक्त किसानों की कई तरह के कर तथा नजराने भी देने पड़ते थे। बेचारे जो मजदूर किसान थे वो अंग्रेज उन पर बहुत अत्याचार करते थे, मनमानी करते थे। अगला प्रश्न है, गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेजों ने क्यों दिलचस्पी नहीं ली? अच्छा बताओ, क्या कारण रहा होगा कि अंग्रेज पुल बनाने के पक्ष में नहीं थे? उन्होंने बिल्कुल दिलचस्पी नहीं ली कि भाई पुल बनना चाहिए। तो गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेजों ने इसलिए दिलचस्पी नहीं ली ताकि दक्षिण बिहार के बागी विचारों का असर चंपारण में देर से पहुंचे, क्योंकि दक्षिण बिहार अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठा चुका था और यदि पुल का निर्माण हो जाता तो जल्दी ही उसका असर चंपारण में पड़ जाता। और अंग्रेज उस पुल के विरुद्ध इसलिए थे कि वहां तो चिंगारी भड़क चुकी है, कहीं चंपारण में भी इसकी आ, मतलब रोशनी ना आ जाए, तो इसलिए उन्होंने पुल बनाने में कोई दिलचस्पी नहीं ली। इस तरह चंपारण पर बरसों तक ब्रिटिश साम्राज्य की छत्र छाया वाला शासन चलता रहा। यदि पुल बन जाता तो वहां का आवागमन शुरू हो जाता और अंग्रेजों की सत्ता ज्यादा देर तक नहीं चल पाती। चंपारण में शिक्षा की व्यवस्था के लिए गांधी जी ने क्या किया, कौन कौन से कदम उठाए? तो चंपारण में शिक्षा की व्यवस्था के लिए गांधी जी ने अनेक काम किए। उनका विचार था कि ग्रामीण बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था किए बिना केवल आर्थिक समस्याओं को सुलझाने से काम नहीं चलेगा। इसके लिए उन्होंने तीन गांवों में आश्रम विद्यालय स्थापित किया, बड़हरवा, मधुबन और भितिहरवा। ये आश्रम विद्यालय थे। बड़हरवा याद रखना, मधुबन और भितिहरवा। कुछ निष्ठावान कार्यकर्ताओं को तीनों गांवों में तैनात किया गया। बड़हरवा के विद्यालय में श्री बवंजी गोखले और उनकी पत्नी विदुषी अवंतीबाई गोखले ने चलाया था ताकि शिक्षा का प्रचार प्रसार हो सके। मधुबन में नरहरिदास में पारेख और उनकी पत्नी कस्तूरबा तथा अपने सेक्रेटरी महादेव देसाई को नियुक्त किया। भितिहरवा में वयोवृद्ध डॉक्टर देव और सोपन जी ने चलाया। बाद में पुंडारिक जी गए। स्वयं कस्तूरबा भितिहरवा आश्रम में रही और इन कर्मठ और विद्वान स्वयंसेवकों की देखभाल भी की।
अगला प्रश्न है, गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्श क्या थे? गांधी जी शिक्षा का मतलब सुसंस्कृत बनाने और निष्कलुष चरित्र निर्माण समझते थे। गांधी जी के अनुसार शिक्षा का मतलब केवल किताबी ज्ञान नहीं है, बल्कि सुसंस्कृत और निष्कलुष, मतलब जिसमें कोई भी दुराव ना हो, कोई भी बुराई ना हो, इस तरह के चरित्र का निर्माण चाहते थे वे। अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आचार्य पद्धति के समर्थक थे, अर्थात बच्चे सुसंस्कृत और निष्कलुष चरित्र वाले व्यक्ति के सानिध्य से ज्ञान प्राप्त करें। अक्षर ज्ञान को वे इस उद्देश्य की प्राप्ति में विधेय मानते थे। वर्तमान शिक्षा पद्धति को वे खौफनाक और हेय मानते थे, क्योंकि शिक्षा का मतलब है बौद्धिक और चारित्रिक विकास, लेकिन यह पद्धति उन्हें कुंठित करती है। इस पद्धति में बच्चों को पुस्तक सिर्फ रटंत विद्या की ओर ले जाती है, ताकि आगे चलकर वे क्लर्क का काम कर सकें। उनका सर्वांगीण विकास से कोई सरोकार नहीं था, इसलिए गांधी जी ने शिक्षा का अर्थ चरित्र निर्माण से जोड़ा है और शिक्षा यदि सिर्फ किताबी कीड़ा बनाती है तो उसका कोई उद्देश्य नहीं है। गांधी जी जीविका के लिए नए साधन सीखने के इच्छुक बच्चों के लिए औद्योगिक शिक्षा के पक्षधर थे। तात्पर्य यह नहीं था कि हमारी परंपरागत व्यवसाय में खोट है, वरन यह कि हम ज्ञान प्राप्त कर उसका उपयोग अपने पेशे और जीवन को परिष्कृत करने में ही करें। अगला प्रश्न है, पुंडलीक जी कौन थे? नाम सुना ही होगा, शिक्षक थे। तो पुंडलीक जी भितिहरवा आश्रम विद्यालय के शिक्षक थे। भितिहरवा पता है ना, गांधी जी ने तीन आश्रम शिक्षा के लिए खोले थे, तो भितिहरवा आश्रम के शिक्षक थे पुंडलीक जी। गांधी जी ने उन्हें बेलगांव से सन 1917 में बुलाया था शिक्षा देने और ग्रामीणों के भयारोहण के लिए। पुंडलीक जी गांधी जी के आदर्शों को सच्चे दिल से मानने वाले बड़े ही निर्भय पुरुष थे। पहले एक कायदा था कि साहब जब आए तो गृहपति उसके घोड़े की लगाम पकड़े। एक दिन ऐमन साहब, जो उस समय बड़े अत्याचारी थे, आए तो पुंडलीक जी ने कहा, नहीं, उसे आना है तो मेरी कक्षा में आए, मैं लगाम पकड़ने नहीं जाऊंगा। पुंडलीक जी ने गांधी जी से सीखी निर्भीकता गांव वालों को दी। यही निर्भीकता चंपारण अभियान की सबसे बड़ी देन है। जहां निडर या निर्भीकता नहीं है तो हम अपने अधिकारों तक को लेने में डरते ही रहते हैं, जो हमारा हक है। निडरता, साहस और निर्भीकता ही व्यक्ति को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। अगला प्रश्न है, गांधी जी के चंपारण के आंदोलन की किन दो सीखों का उल्लेख लेखक ने किया है? इन सीखों को आज आप कितना उपयोगी मानते हैं? तो गांधी जी ने दो सीख दी हैं। पहली है निर्भीकता। निर्भीकता मतलब क्या होता है बेटा? निडरता, साहस, ठीक है।
और दूसरी सत्य का आचरण। जब सत्य के आधार पर हम चलेंगे तो हमें डरने की कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जहां झूठ होगा, फरेब होगा, वहीं डर रहेगा। जब सत्य है तो सांच को आंच कैसा। निर्भीकता जीवन का बहुत महत्वपूर्ण आचरण है, जिसके ना होने से पशुता और मनुष्यता में फर्क कठिन हो जाता है। मतलब डर रहे हो, डरता वही है जो कुछ गलत करता है, और जो गलत ही नहीं करता उसमें डर किस बात का। सत्य के लिए निर्भीकता निहायत जरूरी है। निर्भीक होने का अर्थ है अपनी सच्ची बात पर अडिग रहना। निर्भीक होना और उद्दंड होना अलग है। हाँ, यहाँ भी उन्होंने स्पष्ट किया कि निर्भीकता का अर्थ ये नहीं कि उद्दंडता करें हम, अनुशासनहीनता करें हम, और आ, वहीं पर निर्भीकता का अर्थ ये भी नहीं है कि हम यदि हम निडर हैं तो हम उद्दंड हैं, या हम डरते हैं मतलब हम विनम्र हैं। ये दोनों अलग अलग हैं। समझ में आया? निर्भीकता का अर्थ उद्दंडता बिल्कुल नहीं है। उद्दंडता एक निषिद्ध आचरण है, जबकि निर्भीक होना निहायत ही जरूरी। ठीक है। सत्य का आचरण एक ऐसी चीज है जिसके ना होने पर संसार का अस्तित्व ही संकट में आ जाएगा। बिना तथ्य की जानकारी के कोई बात कहना अफवाह उड़ाना होता है। विश्वास की नींव सत्य के आचरण पर टिकी है। गांधी जी बिना कोई बात परखे सत्यता की जांच के नहीं कहा करते थे। मतलब जो पूरी बात पुख्ता हो जाती थी ना, तभी उस बात को वो उजागर करते थे, यूं हवा में तीर नहीं छोड़ते थे। गांधी जी बिना कोई बात परखे सत्यता की जांच नहीं करते थे। यह उनके जीवन का सबल था। यही हमारे जीवन का भी होना चाहिए, क्योंकि इसके ना होने से हम मानव कहलाने का गौरव खो बैठते हैं और हमारा अस्तित्व जो विश्वास की बुनियाद पर खड़ा है समाप्त होने की कगार पर चला जाता है। तो हम निडरता और साहस के साथ तभी अपना जीवन बिता सकते हैं जब हमारे साथ सच हो, सत्य की ताकत हो। सत्य अर्थात जो बिल्कुल नहीं कि यूनिवर्सल ट्रूथ जिसे कहते हैं, जो सर्वसम्मत है, जिसका कोई विरोध नहीं कर सकता, सत्य है तो सत्य है, सांच को आंच कैसी, उस तरह के सत्य की बात। अगला प्रश्न है, यह पाठ आपके समक्ष कैसे प्रश्न खड़ा करता है भाई? ऐसे कौन-कौन से प्रश्न हैं? हमारे जीवन का प्रत्येक क्षण एक प्रश्न, एक समस्या लेकर उपस्थित होता है। उसमें हमें जीवन के घटनाक्रम से बातों को सीखने समझने का अवसर मिलता है। ऐसे अनेक प्रश्न हमारे इर्द गिर्द मंडराते हैं। हमें इसी तरह से कि पहली समस्या है कि हमारे उत्तरदायित्व रवैये से वनों का निरंतर विनाश किया जा रहा है। यदि हम उत्तरदायी होंगे तो अनुत्तरदायित्वपूर्ण रवैये से वनों का निरंतर नाश हो रहा है। यदि हम उत्तरदायित्व निभाएंगे अपना तो हम वनों के विनाश को रोकेंगे और नदियों को, जल को, प्रकृति को बचाएंगे। ठीक है।
चंपारण की शस्य श्यामला भूमि जो हरे भरे वनों से आच्छादित थी, वे एक लंबे अरसे से वृक्षों का काटना जारी है और उस कटाई को रोका ही नहीं जा रहा है। उसने हमारे पर्यावरण को तो प्रभावित किया ही है, साथ ही साथ हमारी नदियों में वर्षा काल में अप्रत्याशित, मतलब ऐसी खतरनाक विभीषिका जाती है बाढ़ की, तबाही का दृश्य प्रस्तुत कर देती है। वृक्षों के क्षरण, उनके तटों में जल अवरोध की क्षमता का ह्रास है। ह्रास मतलब नाश। वनों का विनाश कर कृषि योग्य भूमि बनाने, भवन, कल कारखानों एवं उद्योगों की स्थापना करने से इन सारी विपदाओं का सामना करना पड़ रहा है। वृक्षों की घटती संख्या, धरती की हरियाली में निरंतर ह्रास से वर्षा की मात्रा भी काफी घट गई है और प्रकृति का जो चक्र था वो भी गड़बड़ हो गया है। इस पाठ में चंपारण में प्रवाहित होने वाली नदियां गंडक, पंडई, भसान, सिकराना आदि नदियां किसी जमाने में वनश्री के ढके वक्ष स्थल में किलकारती रहती थीं, छलछलाती रहती थीं और माहौल बहुत ही सुंदर रहता था। अब विलाप करती हैं, निर्वस्त्र हो गई हैं। इससे अनेकों समस्याओं ने जन्म लिया है। नदियों का कटाव, अप्रत्याशित वीभत्स बाढ़ की विनाश लीला, पर्यावरण प्रदूषण, अनियमित तथा कम मात्रा में वर्षा का होना आदि। हमें इन समस्याओं से निदान हेतु वनों की कटाई पर तत्काल रोक लगानी होगी और वृक्षारोपण करना होगा। सौभाग्य से गंडक घाटी योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा नहरों का निर्माण कर गंडक को दुर्वस्था से मुक्ति दिलाने का प्रयास किया गया। इसी प्रकार की अनेक योजनाएं अन्य नदियों के साथ भी अपेक्षित हैं ताकि वातावरण और प्रकृति को सुरक्षित रखकर हम भविष्य में अपनी पीढ़ियों को एक सुंदर सा जीवन दे सकें। अगला प्रश्न है, अर्थ स्पष्ट कीजिए। कहाँ है वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, कैसे? तो प्रस्तुत पंक्तियों में जगदीश चंद्र माथुर जी ने मनुष्य की पाशविक प्रवृत्ति, पाशविक प्रवृत्ति समझते हो? पाशविक मतलब पशु की भांति जन, अपनी सोच, पाशविक प्रवृत्ति एवं दूषित मानसिकता का वर्णन किया है कि मनुष्य कितना स्वार्थी हो गया है। एक तरफ मनुष्य जंगलों को काटे जा रहा है, खेतों को, पशु पक्षियों आदि को नष्ट करता जा रहा है और नदियों पर बांध बनाकर उन्हें नष्ट कर रहा है। तो दूसरी ओर धर्मांध मानव गंगा को मैया कहता है, पर अपने घर की नाली, कूड़ा करकट, पूजा सामग्री और उसको प्रदूषण भी कर रहा है, प्रदूषित भी कर रहा है।
इस प्रकार दोनों इस प्रकृति को नष्ट करने में लगे हुए हैं। इसलिए कहा जाता है कि वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। एक तरफ पूजा भी की जा रही है, पूजा की जा रही कि हमारी नदी गंगा मैया है, और दूसरी तरफ उसमें नालियों को प्रवाहित किया जा रहा है, कूड़े कचरे को प्रवाहित किया जा रहा है। तभी तो कहा है कि वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव, एक तरफ धर्म की आड़ में रहकर ये हमारी ये नदी, ये पवित्र नदी, इसको, इसकी पूजा, उसकी पूजा, दूसरी तरफ अपनी मति भ्रष्ट जो हो गई है ना, उसका भी परिचय बखूबी दे रहा है। तो यहाँ पर वसुंधरा भोगी मानव, जो प्रकृति में आ, सुख, प्रकृति के अंदर ही हम सुख भोगते हैं ना, भूमि हो, वन हो, जड़ी बूटी, वृक्ष, लताएं, हवा, पानी, ये सब हमें प्रकृति से प्राप्त होता है। तो हम क्या है, वसुंधरा भोगी। और धर्मांध मानव मतलब धर्म में अंधा हो गया है। एक तरफ पूजा पाठ में तुम गंगा मैया की जय बोलते हो, पाप हारणी बोलते हो और उसकी पूजा करते हो, दूसरी तरफ उसी के जल में गंदी नालियों को भी प्रभावित करते, प्रवाहित करते हो, तो ये क्या है? इसलिए उन्होंने कहा है कि ये मानव के एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, कभी वो इस तरफ मुड़ जाता है, कभी वो उस तरफ घूम जाता है, उसका अपना कुछ भी नहीं है, अर्थात वो पूरी तरह से अंधा हो चुका है, जिसे कुछ भी सच्चाई या हकीकत दिखाई नहीं दे रही है। अगला है, कैसी है चंपारण की है भूमि, मान विस्मृति के हाथों अपनी बड़ी से बड़ी निधियों को सौंपने के लिए प्रस्तुत करती है। अब इसका देखते हैं हम। चंपारण की है गौरवशाली भूमि महान है। यहाँ अनेक आक्रमणकारी तथा बाहरी व्यक्ति आए। उन्होंने या तो इस पावन भूमि को क्षति पहुंचाई या आकर यहीं बस गए। किंतु धन्य है इसकी सहनशीलता एवं उदारता, इसने इन सब को भुला दिया, क्षमा कर दिया। ऐसा प्रतीत होता है कि इसने विस्मृति के हाथों अपनी बड़ी से बड़ी निधियों को सौंप दिया। इसने किसी प्रकार का प्रतिकार नहीं किया, स्वयं को उन आतताइयों के हाथों समर्पित कर दिया, उन्हें अपनी निधियों से समृद्ध किया। कैसी है चंपारण की है भूमि, मान विस्मृति के हाथों अपनी बड़ी से बड़ी निधियों को सौंपने के लिए प्रस्तुत करती है। अर्थात यहाँ की भूमि, हम जानते हैं बेटा, हम ये मानते भी हैं कि माँ धरती से अधिक सहनशील कोई नहीं है। इसीलिए चंपारण की भूमि के बारे में लेखक ने ये बात कही है कि कैसी है ये चंपारण की भूमि, जिस पर क्या कुछ नहीं हुआ। कुछ लोगों ने इसको आहत किया, कुछ लोगों ने इस पर आक्रमण किए, कुछ लोगों ने इसको क्षति पहुंचाई, हानि पहुंचाई, फिर भी इसने किसी के लिए बुरा नहीं सोचा। किसी के बारे में इसके मन में कोई ऐसा, इसने भयंकर रूप धारण नहीं किया। सबको चुपचाप सुनती गई, सहती गई।
अगला प्रश्न है, लेखक ने पाठ में विभिन्न जाति के लोगों के विभिन्न स्थानों से आकर चंपारण और उसके आसपास बसने का जिक्र किया है। वे कहां-कहां से और किस लिए आकर बसे? ऐसे कौन-कौन से लोग थे, कहां-कहां से आए थे जो चंपारण की भूमि में बस गए आकर? तो चलो देखते हैं। चंपारण में विभिन्न जाति के लोग समय-समय पर भिन्न-भिन्न स्थानों में आकर बस गए। पहले पहल यहाँ कर्नाट वंश, कर्नाट वंश याद रखना, ठीक है, कर्नाट वंश के लोग आए। सबसे पहले चंपारण में कौन से वंश के लोग आए? कर्नाट वंश के लोग आए। ये दक्षिण से थे और यहाँ आकर इस प्रदेश के रक्त और निधि बने। कर्नाट वंश के लोग मिथिला और नेपाल विजय के लिए आए थे। थारू और धांगड़ जातियां यहाँ आजीविका की खोज में आई। थारू जाति जो कला और शिल्प में निपुण थे शायद, और धांगड़ जाति जो किराए पर मजदूरी पर लोग करते थे और आदिवासी की जाति थी, परंतु ये नहीं मानती थी कि ये आदिवासी हैं। यहाँ धांगड़ों को गोरे अंग्रेज और रामनगर के तत्कालीन राजा नील की खेती के लिए लाए थे। तो कई लोग यहाँ आए, कई लोगों ने चंपारण की खेती को नुकसान भी पहुंचाया, क्षति भी पहुंचाई और कई लोग तो यहाँ आकर बस ही गए। धांगड़, थारू, ठीक, कर्नाट वंश। दक्षिण बिहार के गया जिले में भूपीठ लोग भी इस तरह नील की खेती के लिए हिमालय की तलहटी में लाए गए थे, लाए गए थे, ठीक है। संभवतः ये मुसहर वर्ग के अंग हैं। राजकुल वंश के वंशज आक्रमणकारियों से त्रस्त होकर यहाँ आए। उर्वरा भूमि से संपदा प्राप्त करने के लिए पछाही जमींदार और गोरे साहब ब्रिटिश साम्राज्य के कोने में वैभवशाली साम्राज्य स्थापित करने आए। यहाँ पूर्वी बंगाल के शरणार्थी भी त्रस्त होकर आए। यहाँ के अशोक स्तंभ स्पष्ट तौर पर बताते हैं कि यहाँ कभी मौर्य साम्राज्य का शासन भी रहा था। अर्थात कितने सारे मौर्य शासन के लोग आए, दक्षिण के लोग आए, भूपेड़ लोग आए, नील खेती के लिए लाए गए, थारू वंश आए, कर्नाटक वंश आए, साथ ही साथ धांगड़ जाति के लोग आए, तो कई लोग यहाँ पर आकर बसे। अगला है, पाठ में लेखक नारायण का रूपक रचता है और वह संग सांग रूपक है। रूपक का पूरा विवरण प्रस्तुत कीजिए। भारतवर्ष के रूपकों का सर्वथा पूर्व और प्रारंभिक रूप ऋग्वेद में प्रार्थना मंत्रों और संवादों के रूप में मिलता है। यह तो निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि भारत में न्यूटन ने अपना पूर्व पूर्ण रूप किसी समय का धारण किया और इसमें कोई संदेह नहीं कि उसका बीज भी वेदों में ही था। जैसा भरत मुनि के उल्लेख से स्पष्ट है कि अभिनय या नाट्य का मूल कर्मकांड के मंत्रों संग्रह यजुर्वेद से भी मिलता है। यज्ञ भाग आदि की क्रिया में स्वांग भरने की अपेक्षा कई प्रसंगों में होती यही क्रिया धीरे धीरे विकसित होकर अंकुरित और पल्लवित हो गई।
किसी भी अवस्था के अनुकरण को नाट्य कहते हैं। यह अनुकरण चार प्रकार के अभिनय द्वारा अनुकार्य और अनुक्रता की एकता प्रदर्शित करने से पूर्ण होता है। नाटक के पात्र के साथ एकता दिखाने के लिए अभिनेता को उठना, बैठना, चलना, फिरना इत्यादि करना होता है। उसी के समान वस्त्र आभूषण पहनने चाहिए, उसी के समान सहानुभूति या अनुभूति होनी चाहिए। नाट्य शास्त्रकारों ने रूपक के सहायक या उपकरण नृत्य और नृत्य माने हैं। किसी भाव को प्रदर्शित करने के लिए विशेष अनुकरण को नृत्य कहते हैं। इसमें आर्थिक अभिनय की प्रधानता रहती है। लोगों ने नकल कहा या तमाशा कहा और तरह तरह के यहाँ पर लोग आए और अपनी अपनी कला दिखाकर बस भी गए। अभिनय अभिनय रहित केवल नाचते, नाचने को नृत्य कहते हैं। जब इन दोनों के साथ गीत और कथन मिल जाते हैं तो रूपक का पूर्ण उपस्थित हो जाता है। आप ध्यान में रखकर दो भेद बताएं, एक रूपक एक उपरूपक। रूपकों में रस की प्रधानता रहती है, उपरूपक में नृत्य नृत्य आदि की, ठीक है, इस प्रकार से भिन्न होता है। नीलहे गोरों और गांधी जी से जुड़े प्रसंगों का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। चंपारण में रैयतों और किसानों पर नीलहे गोरों का अत्याचार चरम उत्कर्ष पर था, इसलिए उन्होंने पुल बनाने से भी रोक दिया था। ये नीलहे गोरे उनके साथ पशुवत व्यवहार करते थे। पूरे चंपारण पर उन दिनों उनका ही साम्राज्य था। जिस रास्ते पर नीलहे साहब की सवारी जाती उस पर हिंदुस्तानी अपने जानवर नहीं ले जा सकते थे। यदि किसी रैयत के यहाँ उत्सव या शादी विवाह होते तो साहब के यहाँ नजराना भेजना ही पड़ता था। यहाँ तक कि साहब के बीमार पड़ने पर उनके इलाज के लिए भी रैयतों से वसूली ली जाती थी। तो पूरी तरह से जो उनका आ, शासन था वो अत्याचार से भरा हुआ था पूरी तरह से, और भारतीय बेचारे पूरी तरह से उनके नियंत्रण में थे। अमोलवा कोठी के साहब एमन का भाषण आतंक चंपारण में व्याप्त था। किसी भी रैयत की झोपड़ी में आग लगा देना, किसी को जेल में ठूस देना उनका रोज का ही काम था। तत्कालीन शासन नीलहे गोरों के हाथ का पुतला था। उनके प्रभाव का प्रमाण गंगा नदी पर पुल का नहीं बनना था। अभी हमने देखा ना कि गंगा नदी पर पुल नहीं बनने दिया जाए ताकि वो किसी भी तरह से जो क्रांतिकारी या क्रांति की लहर दूसरी तरफ दौड़ रही है वो इनमें ना आ जाए, क्योंकि नहीं चाहते थे कि दक्षिण बिहार के बागी विचारों का असर चंपारण में जल्दी पहुंचे, इसलिए उन्होंने पुल नहीं बनने दिया। महात्मा गांधी के कदम चंपारण की धरती पर 1917 के अप्रैल माह में पहले पहल पड़े। गांधी जी चंपारण की रैयत को भय और अत्याचार से चंगुल से बचाने के लिए वहां के कुछ स्थानीय व्यक्तियों के आग्रह पर यहां आए और उनमें साहस, निडरता की भावना को उन्होंने जागरूक किया।
उन व्यक्तियों के प्रमुख सर्वश्री रामदयाल सह, हरवंश सहाय, रामनवमी प्रसाद, राम कुमार शुक्ल थे। श्री राम कुमार शुक्ल जी की मृत्यु सन 1930 के आसपास हो गई। महात्मा गांधी ने वहां की ग्रामीण जनता की सामाजिक अवस्था के सुधार का कार्य किया। उन्होंने ग्रामीण बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था का भी निश्चय किया। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए उन्होंने तीन ग्रामीण विद्यालयों की स्थापना की। इसे याद रखिएगा, बड़हरवा, मधुबन और भितहरवा। ठीक है, तीनों विद्यालय में गुजरात और महाराष्ट्र से कार्यकर्ता विद्यालय संचालन के लिए आए, जिनमें से बबन जी गोखले, श्रीमती अवंतिका बाई और श्री देवदास गांधी, श्री नरहरि दास पारिख, गांधी जी की सेक्रेटरी महादेव देसाई, महात्मा गांधी, कस्तूरबा और कृपलानी जी भी वहां कुछ दिनों तक रहे, ताकि यहाँ की जो शिक्षा की व्यवस्था है वो सही ढंग से, सुचारू ढंग से चल सके और जो अंग्रेज हैं उनमें दखल अंदाजी ना करें, क्योंकि गांधी जी की निडरता के साथ बेटा हमें लगता है कि क्या कर गए, बहुत कुछ किया है उन्होंने, तभी जाकर इतना सारा परिवर्तन आया और लोगों में निडरता की भावना को जागृत करना सबसे बड़ी शक्ति थी जो कि बापूजी ने की। अगला है चौर और मन किसे कहते हैं, वे कैसे बने और उनमें क्या अंतर है। चंपारण में गंडक घाटी के दोनों ओर विभिन्न आकृतियों के ताल दिखाई पड़ते हैं। किसके पास? गंडक घाटी, गंडक नदी है, उसकी घाटी के दोनों ताल दिखाई पड़ते हैं। ये कहीं उथले हैं तो कहीं गहरे, उथले मतलब कम गहरे। सभी प्राय टेढ़े मेढ़े किंतु शुभ्र एवं निर्मल जल से पूर्ण है। इन तालों को चौर और मन कहते हैं। ताल तालाबों को चौर और मन कहते हैं। चौर उथले होते हैं, मतलब चौर जो होते हैं वो उथले ताल होते हैं जिसमें पानी जाड़ों और गर्मियों में कम हो जाता है। इनके द्वारा खेती भी होती है। मन विशाल और गहरे होते हैं। तो चौर मतलब उथले और मन मतलब गहरे। तालाब, उथले तालाब, उथले और मन गहरे, ठीक है। मन विशाल और गहरे ताल हैं। मन शब्द का मानस का अपभ्रंश है। ये मन और चौर मानो गंडक के उच्छृंखल नर्तन के समय बिखरे हुए आभूषण है। जब वाह ली है तो तटों का उल्लंघन कर नदी दूसरा पथ पकड़ लेती है। पुराने पथ पर रह जाते हैं ये चौर और मन, जिनकी गहराई तल को स्पर्श कर धरती के हृदय से स्रोत को फोड़ लाई। कपिल वस्तु से मगध के जंगलों तक की यात्रा बुद्ध ने कैसे किस मार्ग से की? तो लौरिया नंदनगढ़ से एक नदी रामपुरवा और भितिहरवा होते हुए जाती थी। भितिहरवा क्या, जहां पर गांधी जी ने शिक्षा की व्यवस्था की थी, आश्रम खोले थे।
उत्तर में नेपाल के लिए भिखना थोरी तक जाती है, उस नदी का नाम है पैंड। इसी के सहारे भगवान बुद्ध ने कपिल से मगध तक की यात्रा की। लौरिया नंदगढ़ में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया हुआ कलापूर्ण स्तंभ है। लौरिया क्या है? नंदगढ़ में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया कलापूर्ण स्तंभ है। ठीक है, समझा, सुना, बहुत बढ़िया। इसी तरह से हर एक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए, सुनिए, समझिए, ताकि परीक्षाओं में या जब कभी भी हमसे कोई, ये सामान्य जानकारी भी है बेटा, तो जब हम आपस में कहीं चर्चा करते हैं और हम अपनी बुद्धि की परीक्षा देकर सफल हो जाते हैं तो मन को बड़ी प्रसन्नता मिलती है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं इसी पाठ के बहुविकल्पी प्रश्नों के साथ। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.